nagpur नगर निगम द्वारा तक nagpur नगर नि, nagpur नगर निगम द्वारा तत्कालीन महापौर अनिल सोले के नेतृत्व में ग्रीन विजन फाउंडेशन के सहयोग से शुरू किया गया पूर्णिमा दिवस आंदोलन बिजली बचाने के लिए एक आंदोलन का रूप ले चुका है। मंगलवार को पूर्णिमा दिवस के अवसर पर निगम के कर्मचारियों और ग्रीन विजन के स्वयंसेवकों ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर माटे चौक में बिजली बचाने का महत्व के बारे में जागरूकता की है। पूर्व महापौर नंदा जिचकार खेल समिति के अध्यक्ष प्रमोद तभाने और पूर्व विधायक अनिल सोले ने भी दुकानों और प्रतिष्ठानों में आवश्यक बिजली की लाइट बंद करने की अपील की। पूर्णिमा दिवस के अवसर पर nagpur नगर निगम ने रात 8 से 9 बजे तक एक घंटे के लिए अनावश्यक बिजली की बत्तियां बंद करने की अपील की है। इसके अलावा शहर के एक इलाके में बिजली बचाने को लेकर जागरूकता पैदा की जा रही है। मंगलवार को माटे चौक में जागरूकता फैलाई गई। ग्रीन विजन के स्वयंसेवकों ने पूर्णिमा दिवस के पीछे की अवधारणा को समझाया। क्षेत्र के व्यापारियों से अनावश्यक रोशनी बंद करने का आग्रह किया। महापौर दयाशंकर तिवारी, नगर आयुक्त Radhakrishnan B, green vision foundation के संस्थापक अध्यक्ष कौस्तुभ चैटर्जी के मार्गदर्शन में टीम लीडर सुरभि जायसवाल, मेहुल कोसुरवार, शीतल चौधरी, विष्णुदेव यादव, अश्विनी देबल, साक्षी मुलेकर, तुषार देशमुख, प्रिया यादव एवं अन्य स्वयंसेवकों ने व्यापारियों और नागरिकों से अपने प्रतिष्ठानों और घरों में एक घंटे के लिए बिजली की लाइट बंद करने का अनुरोध किया। स्वयंसेवकों के अनुरोध पर व्यापारियों और नागरिकों ने लाइट बंद कर दी और कार्यक्रम में भाग लिया। निगम की ओर से कुछ स्ट्रीट लाइटें भी बंद कर दी गई थी। कुछ व्यापारियों ने हर पूर्णिमा की रात एक घंटे के लिए लाइट बंद करने का वादा किया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur।